दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले Azro 500 Tablet के बारे में। Azro 500 Tablet Abbott द्वारा बनाया जाता है और इसकी, इसमें अजिथ्रोमाइसिन 500 सौ एम जी कंटेंट है और इसकी मार्केट प्राइस एम आर पी लगभग सिक्सटी सिक्स रुपीज़ है। तो चलो इस वीडियो में जानते हैं अजरो टैबलेट के यूजेस, साइड इफेक्ट और सब कुछ। सबसे पहले जानते हैं अजरो टैबलेट के यूजेस के बारे में। Azro 500 Tablet का इस्तेमाल बैक्टीरिया से होने वाले संक्रमण के इलाज में किया जाता है। Treatment of bacterial infection. Azro 500 Tablet एक एंटीबायोटिक दवा होता है जिसके कारण होने वाले विभिन्न प्रकार के बैक्टीरियल इन्फेक्शन का इलाज करने के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। इनमें रक्त, मस्तिष्क, फेफड़ों, हड्डियों, जोड़ों, मूत्र मार्ग, पेट, आंतों के इन्फेक्शन शामिल है। इसका इस्तेमाल यौन संचरित रोगों के इलाज के लिए भी किया जा सकता है। ये इन्फेक्शन का कारण बैक्टीरिया की वृद्धि को रोककर और इन्फेक्शन को समाप्त करता है। इसे तब तक लेते रहे जब तक डॉक्टर ने आपको लेने के लिए कहा गया है। खुराक छोड़ने से बचे। इससे यह सुनिश्चित होगा कि सभी बैक्टीरिया मारे जाए तथा उनमें प्रतिरोध विकसित ना हो। अब जानते अजरो टैबलेट के साइड इफेक्ट के बारे में। इस दवा से होने वाली ज़्यादातर साइड इफेक्ट में डॉक्टर की सलाह लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती और नियमित रूप से इसका सेवन करने से ये साइड इफेक्ट अपने आप समाप्त हो जाते हैं। अगर साइड इफेक्ट बने रहते हैं या लक्षण बिगड़ने लगते हैं तो अपने डॉक्टर से सलाह ले। अजरो के सामान्य साइड इफेक्ट जैसे डायरिया, सिर दर्द, मिचली आना, पेट में दर्द जैसे लक्षण शामिल है। अब जानते हैं अजरो टैबलेट का इस्तेमाल कैसे करें या डोसेस के बारे में। <clears throat> इसे साबुन निगले, इसे ना ही चबाए, ना ही कुचले और ना ही तोड़े। Azro 500 Tablet को खाने के साथ या भूखे पेट भी ले सकते हैं, लेकिन बेहतर यही होगा कि इसे फिक्स टाइम पर ही लिया जाना चाहिए। अब जानते अजरो टैबलेट किस प्रकार काम करता है। Azro 500 Tablet एक एंटीबायोटिक है। ये उन आवश्यक प्रोटीन के बनने की प्रक्रिया को रोकता है जो कि बैक्टीरिया के जीवित रहने के लिए आवश्यक होता है। इस तरह ये आपकी बैक्टीरियल इन्फेक्शन को मार देता है, जिससे बैक्टीरियल इन्फेक्शन को बढ़ने से रोककर और मारकर अधिक फैलने से रोककर काम करता है। अब जानते हैं इसे यूज करने के लिए कुछ खास टिप्स के बारे में। बेहतर महसूस होने के बावजूद भी दवा की कोई खुराक न छोड़े और इलाज का कोर्स पूरा खत्म कर दे। इससे जल्दी बंद कर देने से संक्रमण दोबारा हो सकता है और फिर इलाज करना और भी मुश्किल हो सकता है। भोजन के एक घंटे पहले या दो घंटे बाद ले। Azro 500 Tablet लेने के दो घंटे पहले या बाद में एंटासिड न ले। साइड इफेक्ट के तौर में दस्त होना शुरू हो सकता है। कोर्स पूरा हो जाने के बाद दस्त होना रुक जाना चाहिए। अगर नहीं रुकता या मल में रक्त मिलता है तो डॉक्टर को बताए। अगर चाहे आप Azro 500 Tablet लेते समय इचिंग, रैश, चेहरे, गले, जीभ पर सूजन या सांस लेने में कठिनाई हो तो तुरंत इसे लेना बंद कर दे और डॉक्टर को बताए। ये जानकारी आपको कैसी लगी दोस्तों? अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। जय हिंद दोस्तों।